तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों अगर आप भी एक फ़ोन खरीदना चाहते हो सात हज़ार के अंदर, तो आज की वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरी देखना, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे दो फ़ोन्स जो कि सात हज़ार के अंदर आते हैं और अभी तक कि ये दो फ़ोन बाकी सारे फ़ोन से बेस्ट है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम हमारी आज की वीडियो की तरफ। मेरा नाम है धीरज पाटिल और आप देख रहे हैं धीरज चैनल। दोस्तों आज जिस दो फ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है, पहले वाला आता है Realme C2 और दूसरा वाला फ़ोन है Redmi 8A। दोनों के कंपैरिजन करने वाले हैं। बताऊंगा मैं आपको कि दोनों में से सबसे अच्छा फ़ोन कौन है, मेरा ओपिनियन इसमें क्या है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं कंपैरिजन की तरफ। लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा है Realme C2 और राइट साइड में आपको दिख रहा है Redmi 8A। दोस्तों दोनों ही फ़ोन आपको सात हज़ार रुपये में मिल जाते हैं। Realme C2 आपको सात हज़ार रुपये में मिलता है दो जी बी रैम के साथ और इंटरनल स्टोरेज सिक्सटीन जी बी के आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। बात करते हैं Redmi 8A की, तो Redmi 8A आपको दो जी बी रैम के साथ मिलता है और इंटरनल स्टोरेज आपको थर्टी टू जी बी देखने के लिए मिल जाता है। Realme C2 में आपको मिलता है सिक्स पॉइंट वन इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले। उसी तरफ Redmi 8A में मिलता है six point two inch H D plus display. बात करते हैं दोस्तों अभी बैटरी लाइफ की, तो Realme C2 में आपको मिलता है चार हज़ार एम एच की बैटरी लाइफ और Redmi 8A में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लाइफ आपको मिलती है। अब बात करेंगे प्रोसेसर के बारे में। दोस्तों प्रोसेसर मेन होता है, दोनों ही प्रोसेसर दोस्तों बहुत ही बढ़िया है। दोनों ही प्रोसेसर में आप स्मूथ पबजी खेल सकते हो लो सेटिंग्स पे। दोस्तों Realme C2 में आपको मिलता है MediaTek P twenty two octa core processor देखने के लिए मिल जाता है। Redmi 8A में दोस्तों आपको Qualcomm का Snapdragon 439 प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है। दोनों प्रोसेसर में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, दोनों भी प्रोसेसर इस प्राइस रेंज में बहुत ही अच्छे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कैमरा क्वालिटी की, तो दोस्तों यहाँ पर एक बड़ा डिफरेंस हमें देखने के लिए मिल जाता है। Realme C2 में दोस्तों हमें बैक साइड पे दो कैमरास देखने के लिए मिलते हैं, एक है 13 मेगापिक्सल प्लस दूसरा 2 मेगापिक्सल, हम लोग को दो कैमरा देखने के लिए मिल जाते हैं। फ्रंट साइड पे हमें मिलता है 5 मेगापिक्सल का कैमरा। ओके दोस्तों यहाँ पर देखते हैं Redmi 8A में, तो दोस्तों Redmi 8A में बैक साइड पे हमें बस एक कैमरा देखने के लिए मिलता है जो कि है 12 मेगापिक्सल का, और फ्रंट साइड में हमें देखने के लिए मिलता है 8 मेगापिक्सल का कैमरा। दोस्तों तो देखा आप सभी ने ये दोनों फ़ोन के कंपैरिजन, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। दोस्तों अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बताऊं तो दोनों भी फ़ोन बहुत ही अच्छे हैं इस प्राइस रेंज में सात हज़ार के नीचे। दोस्तों अगर आपको एक ऑलराउंड फ़ोन चाहिए, अच्छा प्रोसेसर चाहिए, अच्छा डिस्प्ले चाहिए, अच्छी बैटरी लाइफ चाहिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा Redmi 8A बहुत ही बढ़िया फ़ोन है दोस्तों। मगर अगर आपको दोस्तों कैमरा के लिए कोई अच्छा फ़ोन चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा Realme C2। तो दोस्तों अभी आपके ऊपर है कि आपको ये दोनों में से कौन सा फ़ोन लेना है। मेरा पर्सनल ओपिनियन तो दोनों भी फ़ोन इस प्राइस रेंज में बहुत अच्छे हैं सात हज़ार के नीचे।
दोस्तों अगर आपको ऐसा कोई भी फ़ोन पता है जो इन दोनों से अच्छा है सात हज़ार के नीचे, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कुछ पूछना रहेगा तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगा। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, नहीं अच्छी लगती तो डिसलाइक कर देना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले उसे आप देख सके।